केंदर सरकार हद करगा को बढ़ावा देने के लिए बहुत बड़े बड़े दावे करती है लेकिन अगर पास्तब में हद करगा उद्योग को बढ़ावा मिलता तो शायद हाथ से बने उत्पादों को बेशने के लिए राज्यस्तान से इन परिवारों को सोलन ना आना पड़ से सोलन में आकर ये जाड़ू बेचते हैं, खजूर के पत्तों से परिवार के सभी लोग कुछ ही मिंटों में जाड़ू तयार कर देते हैं, दस रुपए से लेकर 80 रुपए तक का जाड़ू इनके पास उपलब्ध होता है, हरानी बाली बात ये भी है कि गर का छोटे से से अपने पैरों पर खड़ा होकर देश की GDP बढ़ाने में अपना योगदान देते हैं, राजस्तान से आए परिवार के सदस्यों ने बताया कि बे खजूरी जाड़ू बेचने के लिए परतेक वर्ष सोलन आते हैं और शिमलत तक इस जाड़ू को बेचकर अपने परिवार का गुजर बसर कर रहे हैं, उन्होंने बताया कि उनके परिवार के कुछ सदस्यों जाड़ू बनाने का कारे करते हैं तो कुछ सदस्यों बेचने के लिए गाउं गाउं जाते हैं, उन्होंने कहा कि कुछ दुकानदार उनसे जाड़ू लेकर आगे ग्रहकों को भी बेचते उन्होंने बताया कि उनके जाडू क्योंकि आम जाडू के मुकाबले में अधिक चलते हैं और अच्छी स्वाई करते हैं इसलिए लोग उनके जाडू बेहत पसंद करते हैं उन्होंने कहा कि वे रोज सो से डेट सो जाडू बनाते हैं जो शाम तक बिक जाते हैं जडैस्टान से आता हूं, मैं बिकरे करने आया चितोट गाड़, गहए राजिस्टानी छजरू की जाड़। गाड़। बिकरे कम-कम होता है, खाने का खरसा कम-कम। तक दिन में दोस मातां होडोड जडोड बढॉड जाड़। भी मतनता है लेट ही. तो फिर इसको बाह़ा से ले यह ले जाता है। तो कहां पर वेशते हो इदर वेशते हैं गाउम में ब्यासर जटने के ज़ुडु घृ जाता हो सिर्फ का बगजाता है। तीता कर द्यूजे का है। जादा हो नहीं भगता है। जैसे दूसरे जाडू होते हैं लोग उसको पसंद करते हैं या तूमारे वाले जाडू को पसंद करता है। पचितीस जादू सुप्रेचने वाले मेरा खरियु आर्मी है तो दिन में कितने पाय पॉर्य लेते हैं सो दो से तिन सुर रुकर अभी जाते जो कलेखिए में मिला हूं भीजाते डेशी में जाते पंधरी जाते हैं हम तो यहां यहां आड़े परे फोरे मोटे गाहों में बेचते हैं लंबा नहीं जाते हैं अच्छा दुकान पर फोरे मोटे गाहों में